ये एक राखी, ये दूसरी राखी, हाँ, हो राखी, थाली भी सेट हो गई अच्छे से, अरे फ्रेंज, हाई, कैसे हो, हापी राखी, to all my friends, हापी रक्षा बंदन, सॉरी, आप, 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 भी एक्साइटेड हो न, आपने भाईयों के राखी बानने के लिए, मैं भी, चलो प्रेंज, बानने के तयारी हो जाए, इठाली तो सजा लिए, और, हाँ, टीका भी लाना है, आप याई friends, मैं लिया आई टीका, मेरे टीका टेबल पे पड़ा हुआ है, मैं रख देते है, friends, मैंने टीका भी रख दिया, अरे, इती देर में मेरी राखी कहा गई अरे, मेरी राखी कहा गई, अरे, friends, मेरे राखी कहो गई क्या करूँ, डियाई वाई, डियाई वाई बनाते राखी को, तो आपको भी शिकाती हूँ, और खुद भी बनाती हूँ friends, उसके लिए राखी बनाने के लिए सबसे पहले आपको रेट शीट लेनी है, ये थोड़ा सा कट हो गया है और रेट शीट से आपको एक बैंड कट कर लेना है, ऐसे बैंड टाइप कट कर लेना है, ऐसा, ऐसा बैंड टाइप आपको कट कर लेना है, ठीक है friends, बैंड टाइप कट करने के बाद, फिर आपको येलो एंड आगलू शीट से दाइमंड कट करने है, मैं डाइमंड अभी क कट कर दिये मैंने हैं ये ब्लू कलर का है ये येलो शीट से क्योंकि मैंने इससे ब्लैक शीट से इसके चारो तरफ आउटलाइन भी की है अब हम सूपरमेन वाला बैंड बना रहे हैं तो इसके लिए ऐसे ऐसे हमें कर लेना है और ग्लू भी चाहिए ग्लू जैसे अब आपका छोटा बन गया इससे थोड़ा सा कोई दिकत नहीं है ब्लू वाली शीट है न आपकी उसको रहन दो और येलो वाली शीट को चुपका द स्टिक कर दो येलो वाली शीट को आप स्टिक कर दो मैं स्टिक करती हूँ शेप ही नहीं पता चल दी मेरे को तो स्टिक कर देती हूँ यहाँ पे मैं ग्लू लगाऊंगी और इस पे स्टिक कर दूँगी यह मैंने ग्लू लगाया और इस पे मैं स्टिक कर दूँगी बैंड अब मैं बैंड पर स्टिक करने के बाद अब ब्लू वाला रह गया ना तो ब्लू वाले को हम स्केच पैंट से कर देंगे स्केच पैंट से उसके बाहर की आउटलाइन कर देंगे कि जैसे हमने ब्लू भी चुपकाया है लगे ऐसे मैंने यह ब्लू का आउटलाइन दे दिया है आप भी दे सकते हो ऐसे थोड़ा सा बाहर ब्लू निकलेगा बट कोई बात नहीं अच्छे से कवर होने के बाद अच्छे से कवर हो जाए यह ऐसा ना लगे कि हमने स्कीच पेंट से किया है ठीक है फ्रेंट्स यह देख को अच्छे से हो गया ना अब एस कौन बनाएगा एस के बिना तो सूपर मैन वाली राखी लगेगी ही नहीं तो इसके लिए एस बना देंगे सूपर मैन वाला एस एस होता है तो हमेशे याद रखेगा एस आपको लखना है लिखने के बाद अब आप बैंड को यहां से यहां से कट कर दीजिए उपर की तरफ और एक नीचे की सरफ शिजर से कट कर दीजिए बन गया लो आपका बैंड बन गया है